सभी सामान्य शिक्षक साथियों को नमस्कार। सामान्य साथियों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि हमारे जो ARP हैं वे अपने मोबिलिटी भत्ते का पूरा स्टेटमेंट कैसे देख पाएँ। देखिए, हमारे जो ARP हैं उनको मोबिलिटी भत्ता मिलता है, चाहे वो कितना ही क्यों ना कम हो। तो यदि वे ये जानना चाहते हैं कि उन्हें मोबिलिटी भत्ता कब मिला था, किस तारीख को मिला, कितना मिला, उसका पूरा स्टेटमेंट यदि वे निकालना चाह रहे हैं तो इस वीडियो में हम इस चीज़ को रखेंगे। इसके साथ ही जैसा कि आप जानते ही हैं कि वर्तमान में PFMS पोर्टल के माध्यम से ही एसएमसी के खातों का भुगतान, जो धनराशि आई है उसका भुगतान वेंडर को किया जा रहा। तो ऐसी स्थिति में वेंडर हमारे प्रधानाध्यापक महोदय से पता करते हैं कि भाई हमारा payment आया अथवा नहीं आया। तो ऐसी स्थिति में वेंडर कैसे देख पाए कि उसका payment उसके अकाउंट में आ गया अथवा नहीं। तो वेंडर भी साथियों स्वयं पूरा का पूरा स्टेटमेंट अपना देख सकते हैं, वेंडर स्वयं। और इसी प्रकार से यदि कोई ऐसा सदस्य है जो PFMS पोर्टल के माध्यम से उसे भुगतान हुआ है तो वह भी अपना पूरा का पूरा स्टेटमेंट दे सकता। तो साथियों, इन्हीं प्रश्नों को लेकर के आज हम इस वीडियो में आए हैं। चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। ठीक है साथियों, तो सबसे पहले देखिए हम PFMS की जो वेबसाइट है उसको ओपन करते हैं और ओपन करने के पश्चात आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे एक ऑप्शन, मैं मोबाइल में ही ये काम कर रहा हूँ। यहाँ पर देखिएगा नो योर payment, तो हमें इस नो योर payment, अभी देखिए लॉगिन भी नहीं करना है किसी आईडी से, आप सीधा यहाँ पे जो इंटरफेस है नो योर पेमेंट्स इस पर क्लिक करिएगा और क्लिक करने के पश्चात देखिए पूरा का पूरा स्टेटमेंट वही व्यक्ति देख पाएंगे जिनको PFMS के द्वारा भुगतान हुआ है और PFMS पर वे वेंडर के रूप में किसी न किसी वेंडर के रूप में किसी प्रकार से भी जुड़े हुए हैं और साथ ही उनका मोबाइल नंबर PFMS पर रजिस्टर्ड है। तो सबसे पहले अपना बैंक का नाम आप यहाँ पर लिख दीजिएगा, जैसे कि मेरे बैंक का नाम है पंजाब नेशनल बैंक, तो मैं लिख देता हूँ जी। जैसे ही आप चार अक्षर लिखते हैं तो नीचे के जो हैं यहाँ पर बैंक आ जाएगा और चलिए यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर देता हूँ। सेलेक्ट करने के पश्चात यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर भरना पड़ेगा और अकाउंट नंबर भरने के पश्चात नीचे एंटर कंफर्म अकाउंट नंबर, यानी कि अकाउंट नंबर को दो बार यहाँ पर भरना पड़ेगा। तो चलिए मैं अकाउंट नंबर को दोनों बार यहाँ पर भर लेता हूँ साथियों। इसके पश्चात साथियों देखिए यहाँ पर एक आपको कैप्चा प्रदर्शित हो रहा है, ये जो कैप्चा कोड है इस कैप्चा कोड को यहाँ पर हम फिल कर लेते हैं। चलिए कैप्चा कोड को भरने के पश्चात यहाँ नीचे ऑप्शन है send OTP on registered mobile number, तो देखिए यहाँ पर हम क्लिक करते हैं और जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपका जो अकाउंट, जो भी मोबाइल नंबर यहाँ पर रजिस्टर्ड है, जैसे कि मेरा लास्ट में है 906, तो देखिए इस वाले नंबर पर एक ओटीपी चला गया है। उस ओटीपी को मैं लूँगा और लेने के पश्चात यहाँ पर है एंटर ओटीपी, उसको यहाँ पर देखिए ओटीपी आ चुका है double six eight two eight seven, double six एट टू एट सेवन, ठीक है साथियों। और उसके पश्चात देखिए यहाँ पर जो वेरीफाई ओटीपी है, यहाँ पर वेरीफाई ओटीपी का ऑप्शन है, इस पर हम वेरीफाई कर देंगे। ठीक है साथियों, तो चलिए वेरीफाई कर देते हैं हम। जैसे ही हम वेरीफाई करते हैं तो आप देखिएगा पूरा का पूरा स्टेटमेंट यहाँ पर आ गया है। ठीक है, एस एस सी बिजनौर, यहाँ से देखिएगा किस डेट को कितना payment हमारे अकाउंट में आया है, ये विनय कुमार, और यहाँ पर देखिएगा अमाउंट। तो ये सारे का सारा जो है एक पूरा स्टेटमेंट हमारे पास आ गया है। तो इस प्रकार से जो भी हमारे ARP हैं वो देख सकते हैं कि उनको कितना स्टेटमेंट आया है, या जो हमारे वेंडर हैं वो भी इसी प्रकार से देख सकते हैं कि उनको payment कब किस डेट में उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो गया है। ठीक है साथियों, तो कोई भी ऐसा व्यक्ति जो PFMS पर वेंडर के रूप में है और उसका मोबाइल नंबर इस पर साथ में रजिस्टर्ड है, तो इस प्रक्रिया के द्वारा वो यह देख सकते हैं अपना पूरा का पूरा स्टेटमेंट। यहाँ से साथियों ये डाउनलोड का ऑप्शन है, इस डाउनलोड पर आप क्लिक करिएगा और क्लिक करने के बाद पूरा का पूरा जो स्टेटमेंट है वो डाउनलोड हो जाएगा और उस स्टेटमेंट को इस प्रकार से आप डाउनलोड करने के बाद शेयर कर सकते हैं, प्रिंट भी कर सकते हैं। तो इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वीडियो को समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। यदि वीडियो आपको सार्थक लगी हो, अच्छा प्रयास लगा हो, तो साथियों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।